नमस्कार विद्याति मित्रो आधना वर्चुयल क्लास्रूम ट्रेनिंग प्रोग्राम मा उँँ आपनू हार्दिक स्वागत करूछु। मित्रो अगाव आपने इलेक्ट्रिकल एनर्जीनु जनरेशन, ट्रांस्मीशन अने डिस्ट्रिबिशन जोई गया। हवे ट्रांस्मीशन अने डिस्ट्रिबिशन माटे वपराती ओवर हेड लाइन नी एसेसरीजनु आपने आ चैप्टर मा विगत्वार समझीशू। तो आपने तमने समझावी दो पेलामा पेला वपराती दर्रेक एसेसरीनु बेजिक आइडिया। तमें जोई सको छो पेल्लू छे पोल्स एटले के थाम्बला आकरूती मा तमने थाम्बलो बतावेलो छे बिजू छे क्रोसाम। पोल्नी काट खुणे लगावामा आवता रोड के जहने आपने क्रोसाम कहिये चे त्रिजू छे लाइन इंसुलेटर केबल अने क्रोसाम वच्चे लगावामा आवता भागने कहवाई चे लाइन इंसुलेटर चोत्ः जे कंडक्टर अट लेके केबल पाच्मूँ जे स्टे वॉर्ड श्टे रूड थामला ना सपोर्ट माँटे वप्रां मा आपता वायर अथवा रूड ने स्टे वायर असट रूड कहेछे गारडींग केबल एक बिजाना संपर्क मा ना आवे ते माटे करवामा आवेली व्यवस्ताने गार्डिंग कहवामा आवे छे क्लेंप अने नट बोल्ट तो क्रोसाम अने थामला वच्चे अथवा क्रोसाम अने इंसुलेटर वच्चे क्लेंप थी एक बिजाने फिट करवा माँ आवे छे अने तेमा नट बोल्ट नो उप्योग करवा माँ आवे छे छेल्लू छे अर्थ वायर तमें जोई सको छो के थांबला ना टोप पर थी थांबला नी बोड़ी ने कनेक्टेड अर्थ वायर जई रहो छे हवे पोल्स थांबला तो एना प्रकार विशे आपने जोई लिए पहलू छे आर्सीसी पोल आर्सीसी एटले के रेंफोर्स सिमेंट कॉंक्रिट पोल्स जहमा सिमेंट रेती कपची अने नाना सडियाना टुकडानू मिश्रान करीने आखु माटिरियल तैयार करवा माँ आवे जहमा माइल स्टील केल्वेनाईज आयन अथ्वा SS नो उप्योक करवामा आवे छे एमां त्राण प्रकार छे पहलोचे ट्यूब्यूलर पोल जहमा ट्यूब अथ्वा सिलिन्डर आकर ना पोल वापणा आवे छे। बीजु छे रेल अथ्वा चैनल टाइप पोल जहमां ए पहला पहलू आपने जोई ये आर्सेसी पूल मा होलो टाइप पूल तमें जोई सको छो के आर्सेसी माटीरियल माथी बनावामा आवेलु आ पूल छे त्यमां वच्चे घुरूस एतलेके खांचा आपएला छे जैनाती सूत आई छे तो पहलू RCC मटीरियल खुब जो छू अपराई छे बीजू एना द्वारा थामला पर चड़वामा सरडता रहे छे बराबर तो तमें जो यू होलो टाइप RCC पूल हवे होलो टाइप RCC पूल बे भेगा करी ने तेना उपर डिस्ट्रिबिूशन ट्रास्पोंबर पर तमें छे अथवा जे ग्रूस तमें क्यों खांचा छे तेमा क्रोस आम मुखी ने तेनी उपर तमें डिस्ट्रिबिूशन ट्रास्पर मुखी सको छो बे थामला वापर मा आवची तेमा RCC ना तेना लिदे मचबूत आई पर रहे छे अने तेनू बंधरन पन सचोट जडवाई र मेंली RCC पोल सोलिटाइप वापर वामला मुझा पर अवे छे जिस्ट्रा हाई वल्टेज अथा हाई वल्टेज जम्मिन ना समपर्क मा ओछा रहे छे अना पर चलवा माटे क्रेड़ल मुख्यते में वापर वामला मुखी छे हवे स्टील पोल विशे माहीती मेड़ी लेए तो स्टील ली नानी नानी पाईपो भेगी करी ने स्टेप बाई स्टेप व्यास गटाडी ने एक बीजा उपर गोठवामा आवे तो एक स्टील पोल नू स्ट्रक्चर आखु तयार थाई छे तमें जोई सक्सो पिच्चर मां के नीचे नो जे भाग रहेलो चे तेनो व्यास वदारे चे तेना उपर जे ट्यूब फीट करेली चे तेनो व्यास ओछो चे तेना करता ओचो चे आना थी सुथाई स्टेप बाई स्टेप तमें थामला बर पर चड़ी सको चो अने स्टील पो पोला आकार ना होवा थी मटिरियल पन उच्छू वपराई छे तेथी आजकाल मेनली स्ट्रीट लाइटिंग माटे स्टील पोल नो उप्योग करवा मां आवे छे तमें जोई सको चो स्ट्रीट लाइट ना जुदा जुदा प्रकार ना स्टील पोल तमने बतावा मां आव आप पूल नो डिस एडवन्टेज एछे के ते चडवा मा सरण होता नथी तेथी अत्यारे में ली एच टाइप अथवा रेल टाइप पूल रेलवे लाइन मा वापरवा मा आवे छे तमें पिच्चर मा जोई सको छो के इलेक्ट्रिकल रेलवे सिस्टम माटे एच टाइप प फीगर तमें जोई राशो जेनो बेज छे खुबày नेरों छे नेरों एकली के चाकड़ो तमें जोई सको छो बनने फिगर मा के साकड़ा token बेज वारा सटील टावर उपार जें से जैनने नेरों बेज वार टिलों ठावर पने खई सू नेरों बेज टिलों आप आपुलि ऑ अत्यार्य पण एनो वपरास चालू छे पन जिया जग्या नो अबबाव होई त्या नेरोबे स्टिल टावर वापरवामा आवे छे हवे आ टावर हाई टेंशन अने एक्स्ट्रा हाई टेंशन लाइन माटे गेलवेनाईज आयन माती बननेला फेब्रिकेटे स्ट्रक्चर द् उपओ करवान होई तिहांज नुटबोल द्वारा एसेंबल करवामा आवे छे बिजो प्रकार छे ब्रोड बेस टाइप नो श्टिल टावर तमें जो इफ शको छो के जहनों बेस छे इन नेरों करता नेरों बेस टावर करता पहोड़ो छे तेती तेने ब्रोड बेस टावर केहवामा आवे छे अत्यारे मुख्यत्वे ब्रोड बेस टाइप ना टावर जवापर वामा आवे छे हवे स्टील टावर प्रकार ना पोलनु उप्योग हाई वल्टेज ट्रांस्मिसन अंडि धिस्ट्रूबिशन माटे करवामा आवे छे तेना बात तमें जुई सको छो क्र तेने इंसुलेटर सपोर्ट पन कहे छे अथवा ब्रेकेट पन कहे छे ती गेलवेनाईज आयन माथी बनावामा आवे छे तेने एंगल के चैनल स्वरूपपे बनावामा आवे छे तमें जुई सको छो के एक एंगल टाइप नू एनू स्ट्रक्ट छे जेमां बोल्ट फिट करी शको छो औने तेने सिद्यू थामलाना संपर्ग मालाई शको छो हवे तेना छेडाना भागे एटले के आचे छेडा देखाये छे त्या इंसुलेटर पन फिट करवामा आवे छे तमें जोई सको छो के वच्चे ना जे ग्रूज रहे लाचे त्यां क्लैंपिंग अब वड़े ते थामला संपर्ग फिट करें लाचे अने साइड ना ग्रूज रहे लाचे त्यां इंसुलेटर फिट करें लाचे अने इंसुलेटर ऊपर केबल वहवडामा आवे छे हवे क्रोस आमना थ narc das प्रकार जोई लई जोमाने पहलो जोई सको छो तो पहलो प्रकार चे पॉल-t Li के पूल-्रक उपर थी एक वायर पासार ता तो औहे बिचण ब्वायर क्रोसा मं उपर थी पासार था ता हो है 2 जू छे double आम, एल लेके 2 cross आम थामला नी आजु बाजु लगायला होय 3 जू छे single आम, एल लेके थामला नी टॉप उपर एक single आम लगायलो होय आने तैमाथी cable पसार थता होय 4 जौतू छे line आम, तमें जो इसागो ज्यां आडी हरोड ना cable पसार थाई सके छे अने पाच मुचे साइड आम ज्या उब्वी हरोड ना केबल पसार थाई सके छे हवे केबल अने क्रोसाम वच्चे फिट करवामा आवता भागने आपने कहिये चे इंसुलेटर इंसुलेटर ना मुख्य प्रकार छे तम्हें जोई सको जो पिन टाइप इंसुलेटर सस्पेंशन टाइप स्ट्रें इंसुलेटर सेकल टाइप एग अथवा स्टे टाइप इंसुलेटर पहलू तम्हें जोई सको चो पिन टाइप इंसुलेटर तो पिन टाइप इंसुलेटर ना उपड़ना भागे एक खांचो रहे लोग चे तम्हें जोई सको जहां केबल फिट करभा मा आवी चे इंशिलेटर साथ है और एंशिलीर ना निचे ख्लेंपिंग द्वारा क्रों सांपर फीट शॉफा हम आवीश नाट अंट पोल द्वारा हुए हवे, छिंगल पीस इंसुलेटर हुए तो ते 11 के वी नी लाइन सुधी वाप्री सकाई छे, डबल पीस जे तमने आ निचे देखाए छे डबल पीस इंसुलेटर हुए ते 66 के वी सुधी वाप्री सकाई छे त्यानी उपपल नी लाइनों माटे थ्री पीस अथवा एना करता वधारे पीस ना पिन इंसुलेटर वापरी सकाई छे बीजू छे सस्पेंशन टाइप इंसुलेटर हवे सस्पेंशन टाइप इंसुलेटर माँ डिस्क नू उप्योग करवामा आवे छे तमें जोई सको छो डिस्क एक डिस्क नी 11 किवी सुधी नी क्षमता होई छे अभी अनेक डिस्क फिक्स करवामा आवे छे जे हाई टेंशन अथवा एक्स्ट्रा हाई टेंशन लाइन माटे वापरवामा आवे छे आ प्रकार ना तमें फिगर मां जोई सको छो तेम एक डिस्क नी नीचे बिजी डिस्क अने बिजी नी नीचे ट्रिजी डिस्क एम आगर जोडवामा आवे छे सौथी उपणनी डिस्क नी टेप मां डिस्क लटकानों एक हूक आई छे तमें जोई सको छो छो हूक छे जे क्रो सामपल लगावा मावे छे इंसुलेटर अने तेनी निचे क्लेंपिंग द्वारा केबल लगावा मावे छे तो सस्पेंशन टाइप इंसुलेटर हाई टेंशन अथवा एक्स्ट्रा हाई टेंशन लाइन माटे वापरवा मावे छे शेकल टाइब इंसुलेटर हव मानो के कोई लाइन थांबला नी काट खुने जए रही छे अथवा त्यांथी वडांक लए रही छे तो तेवा समय पीन टाइब अथवा सस्पेंशन टाइब इंसुलेटर वापरी ना सकाई तो तेनी माटे एक रचना करवा माई छे तम्हें आकरति माँ जोई सको जो सेकल टाइब इंसुलेटर जेनी वच्चे पोलान होई छे जहमाथी तमें केबल पसार करी शको छो अने एनी वच्चे खांचा आपीला होई छे जेने तमें क्लेंब द्वारा क्रोसाम साधे फिट करी शको छो अना इंसुलेटर न उप्योग ने बाजु तानाई छे आथी घणिवार आशरे आठके दस पिन टाइप इंसुलेटर पछी एक शेकल टाइप इंसुलेटर वापरवामा आवे छे नेक्स्ट स्ट्रेंड टाइप इंसुलेटर हवे सस्पेंशन प्रकार ना स्ट्रिंग इंसुलेटर नुप्योग वखते जिया लाइन वडांक लेती होई अथ्वा लाइननी सरुवाद शरुवादनी स्ट्रिंग के छिल्ली स्ट्रिंग उपर खुब टेंशन आवे त्यारे आ प्रकार ना इंसुलेटर तमें जोई सको चो वापरवामा आवे छे सस्पेंशन टाइप इंसुलेटर नी अन्ते अथवा शरू आत्मा स्ट्रेंट टाइप इंसुलेटर चे जरनी रचना स्परिंग जेवी होई छे तेथी खुब जवधारे दबान जहरे आवे लाइन उपर अथवा हाई टेंशन होई खेंचान होई तेरे आ टाइप ना इंसुलेटर थामला साथे कंड़क्टर नो सपोर्ट ज्याडवी राखे छे तमे आकरुतीमा जोई शको छो आ प्रकान इंसुलेटर नी रचना सस्पेंशन इंसुलेटर जेवी जोई छे Punch। तमें डिश्क पन जोई सकोच्छॉ परन्तु स्ट्रेंट प्रकाना इिन्सूलेटर होई जनि एकसिस होई चे। सस्पेंसन टाइप उब्बू होई चे अन्या स्ट्रेंट टाइप इन्सूलेटर आडी हरोड माँ होई छे। तम्हें आक्रूती मां जोई सको चो के थांबला नी बनने बाजु श्ट्रेंड टाइप इंसुलेटर फिट करेला चे जे आडी हरोड मां चे अने थांबला ना कंड़क्टर साथे जोडेलो तेमा ख्याचान अथवा दबान आवे तो आ रचना थी तम्हें आराम थी एनू स्टे केबल जे थांबलाना सपोर्ट मांटे लगावेलो होई छे थांबलो होई छे एना सपोर्ट मांटे स्टे वायर लगावेलो होई छे थांबलानी कॉंटेक मां स्टे वायर होई छे जेना लिते जो कदाच लिकेज करन थांबला उपर भहतो थाई तो ते पन निचे अ जा खाचा माँ पर आरी ते क्रोस आम जे टा स्टेव आयर जे छे थांबलाती त्यां एक वच्चे एक इंसुलेटर फिट करवा माँ आए छे तेनी उच्छाई वधारे राखवा माँ आए छे जेती ते मानाव संपर्क मान ना आवी सक्के हवे कंडक्टर अथवा केबल जे लाइन माटे उप्योगी छे पोल्स नी साथे कंडक्टर केबल कनेक्टेड होई छे जेना मुख्या त्राण प्रकार छे मटिरियल वाईस पहलू छे एल्यूमिनियम बिजू छे ACSR एडले के एल्यूमिनियम कंडक्टर स्टील रेंफोर्स अनत्री जू चे अत्यारे बहरा प्रमाल माँ वापरों माँ चे एरियल बंच केबल पहलू जोई आपने एल्यूमिनियम कंडक्टर तो एल्यूमिनियम किम्मत मां खुबत सस्तु होई छे कोपर करता त्यामाज त्यानी टेंसाइल स्ट्रेंथ ओछी होई छे वजन मां हलकी धातू छे पन बरड़ छे तेथ milyनरति के थारों के आपड़ कोई कपडु कोई कपडु निच वी रहां चे कपडाने आकन जहेरीते निच निच विये रहां टो जेने स्ट्रेंड करी ने kendis वापरवां आये चे तमें जोई सको छो strain कंड़क्टर छे बिजू छे ACSR Aluminum Conductor Steel Rain Force हवे strain करेला कंड़क्टर माँ सू थाई छे के लाम्बी लाइन होई लोंग ट्रांस्मिसन लाइन जेमा हाई टेंशन होई त्यारे तमें जोई सखोच आकरूती मां कि जे आजू बाजू कंड़क्टर रहिला छे तेनी वच्चेनू कंड़क्टर तेनी उपर खुबज वधारे वजन आवे छे तेना लिदे सुथाई जो एकज माटिरियल मां वापर वामां आवेलू कंड़क्टर होई मानों के एल्यूमिन्यम कंड़क्टर छे तो आ भाग पन एल्यूमिन्यम औने आ भाग पन एल्यूमिन्यम तो यहू थासे के एल्यूमिन्यम वजन मां हलकी तेमाच बरल धातू होगा स्टील कंड़क्टर मुखवाम आवे छे स्टील कंड़क्टर नी हाइट एंसाल स्ट्रेंथ खुबज वदू हवा थी जहरे वजन पड़े त्यारे ते तूटता के भागता न थी अने आजू बाजू एल्ल्यूमिन्यूम कंड़क्टर फीट करवाम आवे छे तम्हें नी रचना जोई सको छो वच्चेनो भाग तमने देखाई छे जे स्टील रेंफोर्स छे जहां स्टील माटिरियल ना कंड़क्टर वापरवाम आवे छे अने आजू बाजू तमने एल्ल्यूमिन्यूम कंड़क्टर जोई सका छे स्टील एल्ल्यूमिन्यूम हवे नवा उप्योग मां लेवामां आवता कंड़क्टर के जहने ABC कंड़क्टर पन कहे छे एटले के एरियल बंच केबल ओरहेड डिस्ट्रिबिशन लाइन मां हवे एरियल बंच केबल नों उप्योग घणो वाधारे थाई छे त्यानू रिज 3-phase, 4-wire, 3-phase, 3-phase 5-wire सिस्टम जेमां 4-5 केबल दोडावना हऊचे त्यारे दर्रेक केबल मांते अलग-अलग एकसेसरी एटलाज क्रोसाम एटलाज इंस्यूलेटर एटलाज नत बोल्ट क्लैंप दर्रेक वस्तुनी अलग-अलग जरूर हई चे अवे नवा अस्तित्व हमा आवेला aerial bunch cable मां दर्रें बंच करीदेवा मां आवे छे अने वन ने वहवडाव मां आवे छे aerial bunch cable नी फरते insulated aluminum cable अथवा spiral शवरूपए अथवा कोई insulating material वापर मां आवे छे करीने जेती चारे चार वायर एक बिजाना संपर्क मा रहता ना थी अने इंसुलेटर प्योरली अवाहक होवाती त्यां कोई अकस्त मा थावनों पन भई होतो ना थी अने त्याना ने एवू थाई छे के जे एसेसरीस वप्राई छे ट्रांस्मिसन माटे ते खुबज घटी ज तो थाम्बला नी क्रोस मा फिट करेलो वायर तमें जोई सको छो जे थाम्बला ना सपोर्ट माटे वापरवामा आवे छे जैने स्टे वायर कहिये छे अने आ तमें जोई सको छो के अमुक डिस्टन्स उपर एक अथवास टे टाइप नूं इंसुलेटर वापरवामा आयो बड़ा बत में जोई सको छो थांबलो अन्यानी क्रोस मा सपोर्ट माटे स्टे वायर वापर्वामा आवे छे जे जन्रली इन्सुलेटिंग माटिरियल नो बनेलो होई छे गाडिंग तो केबल एक बिजाना संपर्ग माना आवे कैम के ट्रांस्मिसन लाइन मा आपने जिटला केबल वापर ये छे जेमा त्रोन केबल चार केबल पास केबल के एना थी वधारे केबल ट्रांस्मीट थता होई छे त्यारे एक बिजाना संपर्ग माना आवे पवन ना वधाले वेल्थी अत्वा कोई लाइन मा फोल्ड थयो होई अने लाइन टूटी होई त्यारे एक बिजाना संपर्ग मा ना आवे ते थी एम नी वच्चे जे रचना द्वारा अलग-अलग मुकवामा आवे छे आने अमनू फिटिंग करवामा आवे छे ते रचना कहिये चे गाडिंग जमा पहलू छे क्रेडल गाडिंग और बिजु छे केर्ज गाडिंग तमे आकरूती मा जोई सखो छो थांबलोचे ठांबला ना उपर 1234 अने पांच वायर पसार थे रिया छे निउट्रल वायर छे और्थवायर छे बाकीना फेज वायर छे अने धर्र वायर ने गार्डिंग द्वारा फिटिंग करवा मावे छे औने एक बीजाती अलग रही सके तेवी वियस्ता करवा मावे छे तो जे आडी हरोड ना वायरो छे एमना माटे वपरातू गार्डिंग एक क्रेडल टाइप गार्डिंग कहवाई छे जाने बीजी फिगर माँ तमें जो ही सको चो के जी उपबी हरोड ना वायर छे तमने देखाये चे उपबी हरोड ना वायर छे तेने एक बीजाती अलग राखवा माटे वापर मामा आवता गार्डिंग ने केज टाइप गार्डिंग कहे छे जहना थी पवन द्वारा जो वायर एक बीजाना संपर्ग मा ना आई सके तथा कोई फोल्ट थाओ अने वायर टूट्यो आ तो पण एक बीजाना संपर्ग मा न थी आवी सकता क्लेंप अने नट बूल्ट ओवर हेड लाइन मां क्रोसाम इंसुलेटर स्टेवायर चैनल एंगल वगेरेने पूल साथे फिट करवा मांटे क्लेंप नू उप्योक करवा मां आवे छे अने क्लेंप नट बूल्ट द्वारा फिट करवा मां आचे तथा क्लेंप मां फिट करव वामा आवती एसेसरीज मा पन नट बूल्ट वापर वामा आवे छे तमें जो ही सको छो सिंपल एक उदार अरण छे के मानो क्या स्ट्रीट लाइट छे तो एनने थंबला साथे जोरवा माटे एक क्लेंप आपेलो छे अने एक क्लेंपने नट बूल्ट द्वारा फिट करेलो तेवीज इसे दे माना का कोई केबल अथवा इंसुलेटर जैर्यू छे तो तेने पन फिटिंग माटे आछे क्रोस आम तेने पन थंबला साथे फिटिंग माटे क्लेंपिंग द्वारा जोडेलो होई छे अने क्लेंपिंग नी अंदर नट बूल्ट द्वारा तेने करनट अथवा अर्फ करनट व्हेहरतो थाओ तैरे धामबला नी बॉलीना संपल क्मा तमाम करणट आओ अव्हें अन्य जो बॉलीना संपल क्मा कोई माना अथवा कोई जीवित वस्तू ना आवे थेना माटे बॉलीनी उपर अथवा बॉलीनी गंमें त्या टकत होएं दिद्धो अर्थ थाई जाई छे मित्रो तमें आजनु मरू आ लेक्चर सांब्लियू ते तमने केवू लागू एमाने जरूर जणाव सो तथा आ लेक्चर सांथी दी सांब्लियू ते बलन हुँ तमारो आभार मानू छू नमस्कार